पवन और खेसारी के विवाद में ये क्या बोल गई अक्षरा सिंह, आप खुद ही सुनिए।
कह रही हूँ आपको इतनी तकलीफ है, आप लोग ये छिया लेदर जो स्टेज से उधर बोल दिए चपड़ चपड़, इधर से ये बोल दिए उधर से वो बोल, ये सब जो कर रहे हैं आप, आप सामने आके बात करिए ना। आप एक दूसरे से अगर इतना गट्स है आप लोगों में तो एक दूसरे के सामने बैठ के बात करिए, लाइव आके धज्जी मत उड़ाइए, लोगों के नजर में और ज्यादा मत गिराइए।
बड़ा अच्छा जवाब आपने दिया है। क्या ऐसा?
लकीर खींचने वाला बयान आप सभी को पता है ये किसका है। लकीर खींचने वाला बयान पवन सिंह ने उस विवादित स्टेज शो पर दिया था जहां पर उन्होंने अपने विरोधियों को धोकर रख दिया। उसके बाद खेसारी लाइव, खेसारी के बाद कई लोगों की जमात लग गई, भेड़चाल लग गई, भोजपुरी में सभी एक दूसरे के सपोर्ट में आ गए, भोजपुरी दो गुटों में बट गया। और अब जो हुआ है वो ये कि भोजपुरी की अभी तक कोई भी हीरोइन इन दोनों के विवाद में नहीं कूदी है सिवाय अक्षरा सिंह के। अक्षरा सिंह इस विवाद में इसलिए शायद कूदी हैं क्योंकि इस विवाद में पवन सिंह की काफ़ी छिहालेदर हो रही है। अब ऐसे में अक्षरा सिंह का ये बयान जो आपने ये देखा वीडियो में, क्लिपिंग में, ये बहुत ही ज़्यादा तेज़ी से वायरल हो रहा है। न्यूज़ 18 को दिए अपने इंटरव्यू में वो ये कह रही हैं, भोजपुरी के आन बान शान के लिए वो कलेजा तक चीर सकती हैं किसी का। यहाँ पर उन्होंने अपने कलेजे की नहीं, सामने वाले के कलेजे की बात की है। तो आप समझ सकते हैं कि अक्षरा सिंह अपनी दबी कुची भावनाओं को निकाल रही हैं। वैसे ये लड़ाई सिर्फ पवन और खेसारी की थी। जब अक्षरा और पवन की लड़ाई हुई थी तब भोजपुरिया जहान में खेसारी ने इसमें टांग नहीं अड़ाई थी। हाँ, ये बात और है कि अंदरूनी बड़ी हलचल हुई थी, लेकिन अक्षरा सिंह जिस तरह से रोज नित नए बयान दे रही हैं भोजपुरी इंडस्ट्री में इस विवाद को लेकर, कभी तो वो अपना ज्ञान बांटना बंद नहीं करती हैं तो कभी अपनी ऐसा लग रहा है कि भड़ास निकाल रही हैं। अक्षरा सिंह एक मुद्दे पर तो बनती ही नजर नहीं आ रही हैं। भले ही वो ये कह रही हैं कि भोजपुरी की आन बान शान की बात हो, लेकिन अक्षरा सिंह शायद ये भूल गई हैं कि जब उनका और पवन का विवाद हुआ था तब भी, भले ही वो पर्सनल विवाद था, तो तब भी भोजपुरी की ऐसी ही छिहालेदर हुई थी, क्योंकि पवन और अक्षरा ये दोनों भोजपुरिया कलाकार हैं, ना कि बॉलीवुड के। अब अगर खेसारी का विवाद हुआ है और इससे पहले पवन सिंह, राकेश मिश्रा, राकेश मिश्रा और खेसारी और फिर न जाने कितने कितने स्टार्स के विवाद हुए, तब अक्षरा सिंह ने कुछ नहीं बोला। लेकिन आज पवन सिंह और खेसारी के मुद्दे में अक्षरा सिंह इस तरह आ घुसी हैं भोजपुरी का नाम लेकर। ऐसा लग रहा है भोजपुरी में जो भोजपुरी का रुतबा है वो सिर्फ अक्षरा सिंह ही समझ रही हैं, भोजपुरी में और कोई एक्ट्रेस इसे नहीं समझ रही हैं। जहां सारी एक्ट्रेसेस इनसे बचती हुई इसलिए नजर आ रही हैं क्योंकि शायद वो इस विवाद को और तूल नहीं देना चाहती। ये सभी जानते हैं इस समय इस विवाद में अच्छा बोला जाएगा या बुरा बोला जाएगा, उसको आग में घी का ही काम करेगा। ऐसे में अक्षरा सिंह अगर शांत रहती और नो कमेंट कर देती, जैसे कि वो पवन सिंह के नाम पे ही मुंह बिचकाना शुरू कर देती हैं, वैसे ही कर देती, तो भी लोगों को लगता कि अक्षरा सिंह को कोई इंटरेस्ट नहीं है। लेकिन अक्षरा सिंह फिलहाल यहाँ यहाँ पर इस वक्त अक्षरा सिंह मौके की राजनीति कर रही हैं। रही बात भोजपुरी की आन बान शान की, तो अभी तक अक्षरा सिंह से कई बड़े कलाकारों ने अपना कोई स्टेटमेंट इस मुद्दे पर नहीं दिया है, या यूं कह लें इस मुद्दे पर उन्होंने देना मुनासिब ही नहीं समझा है। फिर वो चाहे रवि किशन हो, मनोज तिवारी हो, निरहुआ हो, ये सारे कलाकारों ने अभी इस विवाद से दूरी बनाई है। ये सभी जानते हैं कि जिस मूड में पवन सिंह ने ये बयान दिया था, उस जिस मूड में पवन सिंह ने ये बयान दिया था, उस मूड में लोग न जाने क्या-क्या बोल जाते हैं और ऐसी बातों को कोई तवज्जो नहीं देता है। क्यों नहीं देता है? क्योंकि सभी जानते हैं कि जब कोई इंसान पी कर बोलता है कि बातों में वजन नहीं रहता। और यहाँ अक्षरा और खेसारी तो होशो हवास में बोल रहे हैं। थोड़ी तो समझदारी रखिए आप लोग, क्योंकि आप भोजपुरी के माननीय चेहरे हैं। भोजपुरी जगत की हॉट और मसालेदार GOSSIP के लिए हमें SUBSCRIBE करना बिल्कुल ना भूलिए।